संसार के विषय दुख रूप हैं। संसार के सभी विषय वस्तुतः दुख रूप हैं और दुख हमें व्यथित करते हैं। दुखों से सभी घबराते हैं। दुखादुद्विजते सर्वः सर्वस्य सुखमीप्सितम। दुख नहीं चाहिए, लेकिन दुख का ये क्रम तो चल रहा है। सुख दुख का क्रम चला आ रहा है, परिवर्तन है यहाँ। हम अपनी कामनाओं की सिद्धि चाहते हैं, हम अपनी इच्छाओं की पूर्ति चाहते हैं। प्रथम जो भक्त है उस भक्त को कहते हैं आर्त भक्त। एक आर्त है, एक जिज्ञासु है, एक अर्थार्थी भक्त है और एक जो भक्त है वह ज्ञानी भक्त है। चार प्रकार के भक्त होते हैं। प्रथम ही आर्त भक्त है, दुखी भक्त है, दुखों से छूटना चाहते हैं, दुखों से उबरना चाहते हैं, अपनी अपनी कामनाओं की सिद्धि चाहते हैं, क्योंकि मन में कामनाएं हैं, मन में इच्छाएं हैं, अनंत की कामना मन में भरी पड़ी है। कामनाएं हैं, इच्छाएं हैं।
जो श्रेष्ठ इच्छा है, जो शुभ इच्छा है, जो जो हमारे श्रेष्ठ संकल्प हैं, जो हमारी शुभ इच्छा है, जो हमारी पवित्र इच्छा है, इन शुभ संकल्पों की, इन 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 शुभ संकल्पों की, इन शुभ कामनाओं की, इन श्रेष्ठ इच्छाओं की तो अवश्य ही पूर्ति होनी चाहिए, अवश्य ही पूर्ति होनी चाहिए। लेकिन अध्यात्म का मार्ग बहुत निराला है। अध्यात्म का मार्ग, योग का मार्ग बड़ा अद्भुत है। ये कामनाओं की सिद्धि तक सीमित नहीं है, इच्छाओं की पूर्ति तक सीमित नहीं है। दुखियों का दुख कम हो, पीड़ितों की पीड़ा कम हो, सबका सब विधि हो कल्याण, यही तो हम कामना करते हैं, यही तो हम प्रार्थना करते हैं। लेकिन बहुत बार प्रारब्धवश अनेक कारणों से हमारे जो मन की कामनाएं हैं, हमारी इच्छाएं हैं, वह पूर्ण नहीं हो पाती। सबकी सब कामना, सब इच्छा पूर्ण हो ये संभव भी नहीं है। कामना, कामनाएं पूर्ण हो, इच्छाएं सिद्ध हो, संकल्प सिद्ध हो तो अच्छा है। लेकिन जो जीवन है अध्यात्म का, जो अध्यात्म की धारा है, वह तो यह कहती है कि कामना सिद्ध हो जाए तो अच्छा है, और नहीं सिद्ध हो जाए तो समझो और भी अच्छा है, उससे भी अच्छा है। ये कामनाएं तो अनंत है, एक इच्छा पूरी हुई दूसरी आ गई।
भोगों को हमने क्या भोगा, भोगों को हमने क्या भोगा, भोग ही हमको भोग गए। हमने समय का सदुपयोग ही नहीं किया, अब समय ही समाप्त होने को है, अब समय ही समाप्त होने को है। जो कल्याणकारी संकल्प हैं उनकी तो अवश्य ही सिद्धि होनी चाहिए। प्रथम भक्त दुखी हैं, आर्त हैं, जो दुखों से सर्वथा छूटना चाहते हैं, और दुख से भला कौन न छूटना चाहे। क्यों? क्योंकि परमात्मा ही आनंदमय है, परमात्मा ही शांतिमय है, परमात्मा ही शांति का समुद्र है, उसी लिए तो सभी दुखों से छूटना चाहते हैं। परमात्मा में दुख नहीं है। समाधि सुसुप्ति मोक्षेषु ब्रह्म रूपता। गाढ़ी नींद में कोई दुख है? मैं, तू, यह, वह, कोई चिंता, कोई अवसाद, कोई कल्पना। गाढ़ी नींद में कोई दुख है? जब ज्ञान और कर्म की इंद्रियाँ, इंद्रियों का संचालक, इंद्रियों का संचालक मन ही निश्चेष्ट हो गया। मैं, तू, यह, वह, ये इच्छाएँ, ये कामनाएँ, ये वासनाएँ, गाढ़ी नींद में अनुभव नहीं है, क्योंकि मन, मन निश्चेष्ट है, मन निश्चेष्ट है। भली प्रकार सोया, अच्छी नींद आई, क्यों सो सका? क्यों? क्योंकि मन निश्चेष्ट हो गया। सुसुप्ति, सुसुप्ति मना ब्रह्मांड में मन मथ थकित अकाम।
सुसुप्ति में दुख नहीं है, समाधि में दुख है, समाधि में दुख नहीं है। समाधि सुसुप्ति मोक्षेश ब्रह्म रूपता, मोक्ष में कोई दुख है, दुख नहीं है, क्योंकि परमात्मा में दुख नहीं है, परमात्मा में दुख नहीं है, दुख छू नहीं सकता उसको। एक अवस्था हमारी जागृत है, एक स्वप्न है, एक सुसुप्ति है, तुरीय तुरीयातीत और आप्त है। जागृत में बाहर का अनुभव हो रहा है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध का। स्वप्न में मन दौड़ रहा है, मन कंठ में स्थित हिता नाम की नाड़ी में है। स्वप्न में भी कितनी व्यग्रता है, बहुत बार स्वप्न में भी कितनी विचारों की तरंगे हैं, कितनी अस्थिरता है, कितनी चंचलता है, कितना भय है। आधी रात को, आधी रात को उठ गया, चिल्लाने लगा। मन की ऐसी स्थिति हो गई, विचारों, विचारों की ऐसी स्थिति हो गई, स्वप्न की ऐसी अवस्था जो, जो उसको दुखी बना रही है, व्यग्र बना रही है। भय, आतुरता और स्थिरता, चंचलता, जीवन की सहजता, सरसता, सरलता जैसे नष्ट हो गई। स्वप्न में क्या देख लिया कि इतना अस्थिर हो गया।
स्वप्न गाढ़ी नींद नहीं है। ध्यान के अनुभव में वृद्धि चाहिए, ध्यान के अनुभव में वृद्धि चाहिए तो सुसुप्ति, सुसुप्ति का गाढ़ी नींद का होना बहुत जरूरी है। ध्यान कोई निद्रा नहीं है, कोई तंद्रा नहीं है, कोई स्वप्न नहीं है, बिल्कुल सहज श्रेष्ठ स्थिति है। साधक स्वप्न नहीं देखता, अगर देखेगा भी स्वप्न तो उसका जो स्वप्न है वह बिल्कुल जैसे उसे शांति देने वाला हो, उसे प्रकाश देने वाला हो, कोई भय नहीं वहां, कोई दुख नहीं वहां, कोई चिंता नहीं वहां, कोई मोह नहीं वहां। मोह शोक, मोह शोक चिंता भ्रमा, मोह शोक, मोह शोक चिंता भ्रमा, करो करो सर्वथा त्याग, अभय अभय महाप्रभु को भजो, अभय महाप्रभु को भजो, देश काल सब लाग, देश काल सब लाग। ये अभयता देती है ये vihangam yoga की साधना। क्यों? क्योंकि ये मन को ही स्थिर करती है, मन को ही शुद्ध बनाती है, पवित्र बनाती है। साधक साधिका स्वप्न देख रहे हैं तो क्या देख रहे हैं? स्वप्न भी देख रहे हैं ऐसा जैसा मानो हिमालय के उत्तुंग शिखर पर सफेद बर्फ से लकदक चोटियों पर बैठे हैं, sadhana में बैठे हैं। स्वप्न देखना है तो ऐसा देखो, कोई हताशा नहीं, कोई निराशा नहीं, कोई कुंठा नहीं, कोई अवसाद नहीं, कोई व्यग्रता नहीं, कोई भय नहीं, कोई अशांति नहीं, कोई चिल्लाहट नहीं, कोई टकराव नहीं। स्वप्न देखना है तो ऐसा देखो। देख रहे हैं स्वप्न में कि हिमालय के उत्तुंग शिखर पर सफेद बर्फ से लकदक चोटियों पर बैठे हैं, बिल्कुल शांति से बैठे हैं। श्वेत श्वेत मैं श्वेत है।
मन की ऐसी स्थिति हो जाए, स्वप्न हो भी तो ऐसा, बिल्कुल जैसे प्रकाश से भरा हुआ। घोर घने जंगल में, घोर घने जंगल में, प्रकृति की गोद में, मंद बयार में, सुगंधित पवन में, बिल्कुल शांति और सहजता से बैठे हैं। पेड़ों की छांव में बैठे हैं, पेड़ों की छांव में बैठे हैं, प्रकृति मां की गोद में बैठे हैं, बिल्कुल सहजता, सरसता, सरलता और स्वाभाविकता में है। वहां कोई उद्वेग नहीं, वहां कोई चिंता नहीं कि घर में आग लग गई है, रात को उठ के खड़ा हो गया, कहाँ आग लगी है? विचारों में आग लग गई है। मन की ऐसी स्थिति हो गई है। मन को सत्संग से नहीं भरा, मन को अवगुणी मन को, अवगुणी मन को, अवगुणी मन को सद्गुणी नहीं बनाया, अवगुणी मन को सद्गुणी नहीं बनाया। जैसा मन है, जैसा चश्मा है, जैस, जैसा कलर है वैसा ही दिख रहा है। अवगुणी मन को, अवगुणी मन को सद्गुणी बनाया जा सकता है, अवगुणी मन को सद्गुणी बनाया जा सकता है। युक्ति चाहिए। नीचे बह रहे जल को ऊपर उठाया जा सकता है यंत्र के द्वारा। जल को ऊपरी भाग में स्थित किया जा सकता है। अवगुणी मन को सद्गुणी बनाया जा सकता है सत्संग की चोट से, Swarveda के प्रभाव से, प्रकाश से, सत्संग के स्वर से मन को श्रेष्ठता और सुचिता के प्रकाश से ही भरा जा सकता है, भरा जाता है।
जैसे गर्म लोहे को, गर्म लोहे को हथौड़े के प्रहार से इच्छित आकार का बना दिया जाता है, जहां जिस प्रकार की जैसी उसकी उपयोगिता हो, जैसी उपयोगिता हो जहां पर उसके अनुकूल बनाया जाता है। बारंबार चोट करके, बारंबार प्रहार करके उसको इच्छित आकार दिया जाता है। उसी प्रकार मन को, मन को सत्संगति के हथौड़े से, swarveda के हथौड़े से इस अवगुणी मन को सद्गुणी बनाया जाता है। मन खराब है, खराब है, किसका खराब है? मन की निंदा आलोचना करने से मन सद्गुणी होता हो तो कर लो, अनावश्यक मन की निंदा नहीं कर सकते, सारा दोष मन पर नहीं मढ़ सकते। मन खराब है तो किसका खराब है? बोल रहा है उसी का खराब है। मन की निंदा करने से, उसकी आलोचना करते रहने से वो ठीक हो सकता है, शुद्ध हो सकता है क्या? पवित्र हो सकता है? अरे उस मन को सत्संगति का प्रवाह दो, Sadguru के ज्ञान का प्रकाश दो, vihangam yoga का प्रवाह दो, सेवा सत्संग और sadhana की धारा दो, प्रकाश के साथ चलो, मन तो शुद्ध से शुद्ध होगा, पवित्र से पवित्र होगा।